दोस्तों, कभी स्टॉक मार्केट के चार्ट्स में खोए हुए महसूस किया है? चलिए, NSE पर हिंडूस्टन एरोनॉटिक्स को आसान तरीके से समझते हैं. हम बेसिक्स से शुरू करते हैं. हिंडूस्टन एरोनॉटिक्स फेबूरी से ही मजबूत अब ट्रेंड में है. हाइर हाइज और हाइर लोज दिखा रहा है. ट्रेडर्स के लिए ये एक बुलिश सिगनल है. अभी हाल में आपको वो तेज अपवर्ड मूव्मेंट दिखा. वो बड़ा ग्रीन कैंडल एक स्ट्रॉंग ब्रेकाउट चिल्ला रहा है और उपर जाने के संकेत दे रहा है. लेकिन सब हरा भरा नहीं है. चलो, रिजिस्टन्स की बात करते हैं. 5533.45 के आसपास लंबी विक्स वाले रेड कैंडल्स पर ध्यान दीजिए. ये आपके लिए इशारा हो सकते हैं कि सेलिंग प्रेशर बढ़ रहा है. अब अपने एंट्री और एक्जिट पॉइंट्स पहचानना बहुत ज़रूरी है. बाई करने का सोच रहे हैं, स्टॉक को 5533.45 के ऊपर मजबूती से होल्ड करते हुए देखिए. या फिर 5000, 5200 जोन में पुल बैक का इंतजार करिए जहां बुलिश पैटर्न्स दिख रहे हैं और एक्जिट्स के लिए रिजिस्टन्स लेबल्स पर नज़र रखिए या ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाने पर विचार करिए ताकि आपके प्रॉफिट्स चलते रहें और इंवेस्टमेंट भी सुरक्षित रहें याद रखिए इन कैंडल स्टिक पैटर्न्स को मुविंग आवरिज़ और वॉल्यूम जैसे दूसरे इंडिकेटर्स के साथ मिलाने से और साफ तस्वीर मिल सकती है जो आपके ट्रेडिंग डिसिजिजन्स को गाइड करेगी हमेशा अपनी रिस्क टॉलरंस के हिसाब से पोजिशन्स को साइज करिए और मार्केट न्यूस पर पैनी नजर रखिए हैपी ट्रेडिंग